नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल मनोच फिरी डीश के उपर तो दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा सेट्टॉप बॉक्स लेके आए जिसके अंदर आप सारे चैनल चला सकते हो और वो चैनल कैसे चलाने हैं क्या चलाने हैं इसके बारे में इस वोडियों में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले है तो जैसे कि आप सब को पता है जब आप चैनल सक्यान करते हो तो आपके सेट्टॉप बॉक्स में काफी चैनल सक्यान होते हैं लेकिन आपको बहुत कमी चैनल है जो कि free-to-ear दिखाई देते हैं लेकिन जो encrypted channel है अगर आप उनको देखना चाहते हो तो आपको यह setup box purchase करना होगा और वो सारे channel इस setup box में कैसे आप देख पाऊगे उसके बारे में जानकारी आज के इस वीडियो में हम देने वाले हैं तो यह setup box दोस्तों आप हमारे पास देख रहे हो इसका नाम है Tonyton Mac Series Setup Box तो इसके कुछ features भी हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं OSD Multilanguage, DVB Digital Setup Box, Disk QC 1.2 FM, Multichannel Receiver और FTF Free-to-Air Broadcasting तो basically दोस्तों यह जो setup box है, free-to-air setup box है लेकिन इसके अंदर कुछ थोड़ा जुगाड करके हम आपको सारे paid channel इसके अंदर चला कर दिखाने वाले हैं तो देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है HD1080 Pixel तो सबसे पहले दोस्तों इसकी unboxing हम आपको यहाँ पर करके दिखाने वाले हैं और दिखाने वाले हैं कि इसके अंदर आपको क्या-क्या चीज़े मिलती हैं जब आप इस setup box को purchase करते हो तो चलिए unboxing शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या आता है तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास solid की LNB है SL18 का setup box है और यह देखिए एक हमारे पास यहाँ पर digital satellite finder भी है जो कि solid का है अगर यह सारी चीज़े आप खरिदना चा दिखाते हैं कि इसके अंदर हमें क्या-क्या चीज़े मिलती है तो simply दोस्तों जब भी हम box को open करते हैं तो सबसे पहले हम आपको power adapter दिखाते हैं तो यहाँ पर power adapter आप देख सकते हो कितने अच्छी इसकी voltage rating है तो यहाँ पर C&D नाम से हमें यह power adapter मिला है और कुछ यहाँ प पर इसका voltage rating भी mention किया गया है तो अभी आप देख सकते हो input voltage, output voltage और brand name C&D तो काफी बढ़िया power adapter है और इसमें कि यहाँ पर छोटा सा indicator है जब भी power on होता है तो यहाँ पर लाल कलर का indicator जल जाता है तो चलिए box में जो दूसरे content है उसके बारे में जान लेते हैं तो आपको मि multiplated है काफी अच्छी quality का है उसके बाद दोस्तों हमें मिलता है एक remote यह जो remote है दोस्तों बाकी remote से काफी मजबुत हमें यहाँ पर लग रहा है remote की length थोड़ी चोटी है इसमें से कुछ keys यहाँ पर कम कर दी गई है लेकिन जो भी हमारे essential keys है वो सारी keys आपको यहाँ पर मिल ज मिल रहा है और काफी मजबुत है तो इसे भी हम नीचे रख देते हैं और अपना जो setup box है उसे हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं तो आप setup box को देख सकते हो बड़ा ही प्यारा setup box है तो चलिए मेरे सामने से इसे आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर front panel पे आपको मिलता है USB port और उसके बाद मिलता है आपको volume plus, volume minus, channel plus, channel minus और power का एक ऐसे पाच बटन्स आपको front panel पे मिल जाते हैं तो चलिए अब इससे हम back panel से भी देख लेते हैं तो back panel पे इसके आपको मिलेगा lnb in तो यहाँ पर जो भी आपकी dish antenna की cable है वो आप यहाँ पर लगाओगे उसके बा यहाँ पर आपको power adapter connect करना है यह वाला तो वो यहाँ पर इस तरह से connect हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो काफी लंबी हो रही है इसलिए हम इस वीडियो में आपको इसके अंदर सारे paid channel चला कर नहीं दिखा सकते हैं तो आने वाली वीडियो में दोस्तों हम इसक वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए